सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम सिमरन है और मैं मैं गाड़िया लोहार समाज से हूँ, जो कि एक घुमंतु समाज है, और मैं यूपीएससी की तैयारी कर रही हूँ। साथ ही मैं पिछले पाँच वर्षों से घुमंतु समाज के मध्य ही कार्य कर रही हूँ। गाड़िया लोहार वह समाज है जो महाराणा प्रताप का वंशज कहा जाता है। जब जब महाराणा प्रताप हताश हुए थे तब इसी समाज ने उन्हें पांच वचन दिए थे, जो कि हैं कि पहला, हम कभी भी स्थायी घर नहीं बनाएंगे। दूसरा, इस दुर्ग पर नहीं चलेंगे। दुर्ग मतलब वही पहाड़ जिस पर चित्तौड़ का किला था। तीसरा, हम दीपक नहीं जलाएंगे। चौथा, खाट पर नहीं सोएंगे। और पांचवा, पानी खींचने के लिए जो रस्सी होती थी उस वक्त, उसको नहीं रखेंगे। यह वही स्वाभिमानी समाज है जिसने कोविड के टाइम पे मतलब खुद तो अभावग्रस्त है और इक्यावन हज़ार रुपये की राशि अपने जितने भी दिल्ली के गाड़िया लोहार बस्तियां हैं उनसे इकट्ठा करके सेवा भारती संस्था को दिया था। इस समाज का हो, बेटी होने के कारण मुझे भी गौरवान्वित महसूस होता है कि मैं इस स्वाभिमानी समाज के मध्य कार्य कर रही हूँ। तो घुमंतु समाज पद्धति होने के कारण यह समाज खुद तो शिक्षित नहीं हो पाया, लेकिन अब इनके बच्चों को शिक्षित करने का कार्य हम कर रहे हैं। इसी के चलते दस से अधिक बच्चों का एडमिशन हमने विद्या भारती के स्कूलों में करवाया और आगे भी कई सारे जो बच्चे हैं उनका गोपाल धाम और सेवा धाम में एडमिशन करवाने का हमारा प्रयास है। उसके साथ ही जो महिलाएं हैं उनको स्वावलंबी बनाने के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप उनसे जोड़ने का कार्य हम लोगों ने शुरू कर दिया है। धन्यवाद।
धन्यवाद सिमरन जी।